हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC और Rvnl के बारे में। यहाँ पे मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें दिखाने वाला हूँ जिससे आपको ओवरऑल चीज़ें जो है स्टॉक के बारे में पता चलेगी कि आखिर यहाँ से जो सिनेरियो बन रहा है वो कैसा है, और जो भी अपडेट्स भी आ रही हैं वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में ही शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक अगर आपने देख लिया तो मेरे ख्याल से सारी चीज़ें, सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे और यहाँ से टारगेट वगैरह के बारे में भी हम बात कर लेंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यूट्यूब पर अभी कुछ टेक्निकल इश्यू चल रहा है जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो स्टार्टिंग में जैसे ही वीडियो अपलोड होती है स्टार्टिंग के दस मिनट तक वीडियो प्ले ही नहीं होती है। और ये ऐसा मेरे साथ ही नहीं है, बहुत सारे लोगों के साथ हो रहा है। तो प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट अपना दिखाइए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करिए, कमेंट भी जितना हो सके उतना ज़्यादा आप प्लीज़ करिए। अब जैसे कि आपको पता ही है कि फ्राइडे के दिन IRFC की जो क्लोजिंग हुई थी वो लगभग ढाई परसेंट के आसपास के साथ हुई थी। अपसाइड में 76.60 के आसपास शेयर यहाँ पे क्लोजिंग देते हुए नजर आया था और यहाँ से शेयर में काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट ऑलरेडी आ चुका था और इसी वजह से करेक्शन भी आपको थोड़ी बहुत देखने को मिल गई थी। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो चीज़ें क्या हो रही हैं कि एक न्यूज़ निकल के आई डायरेक्टली, मैं आपको दिखाता हूँ। वंदे भारत ट्रेन की तरह भाग रहा है यह रेलवे का शेयर, छः महीने में किया पैसा डबल, एक्सपर्ट बोले पिचासी रुपये के पार जाएगा। यहाँ पे बात हो रही है IRFC की, जो शेयर अभी 76 पर ट्रेड कर रहा है उसके टारगेट निकल के आ रहे हैं 85 रुपीज़ के, वो भी बहुत ही जल्दी, क्योंकि इसने ऑलरेडी छः महीने में आपका पैसा डबल कर दिया है। आप जब भी इक्विटी मार्केट में आते हो, शेयर मार्केट में आते हो, तो मेन यही चीज़ होती है कि आज मैंने सौ रुपये लगाए, एक लाख रुपए लगाए, दस लाख रुपए लगाए, वो डबल कितने जल्दी हो जाए, ऐसे स्टॉक में निवेश करना चाहते हो। और वहाँ पे ये जो चीज़ है वो IRFC ने करके दिखाई भी है। IRFC के शेयर में जो तेज़ी बनी है वो बहुत सारे रीजंस की वजह से है, कोई एक रीज़न की वजह से नहीं है। इनको बहुत सारे एक तो ऑर्डर्स मिले, सरकार की तरफ से रेलवे को मिलने वाला सहयोग मिला, जी ट्वेंटी मीटिंग में अगर आप देखोगे तो एक एग्रीमेंट हुआ, यानी कि वो कॉरिडोर वाला, जिसकी वजह से अगर आप यहाँ पे देखो तो चीज़ें जो है काफ़ी ज़्यादा बुलिश बन रही हैं। लेकिन इन सब के बाद भी रेलवे स्टॉक मुनाफा वसूली का शिकार हुए हैं। अभी आपको पता ही है कि ओवरऑल काफ़ी बड़ा मूवमेंट आया था, IRFC भी एक बहुत अच्छे खासे लेवल पे गया था, लेकिन अगर पिछले कुछ दिनों से देखोगे तो करेक्शन ही है और इसके पीछे का जस्ट एक ही रीज़न है, वो है प्रॉफिट बुकिंग। और यहाँ पे बीते छः महीने के दौरान इस पर्टिकुलर स्टॉक ने लगभग 175% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स जो हैं वो दिए हैं।
ईटी की रिपोर्ट के अनुसार अगर आप देखोगे तो स्वास्तिका इन्वेस्टमार्ट के सीनियर एनालिस्ट मिस्टर प्रवेश गौर कहते हैं कंपनी का शेयर जो है वो पिचासी रुपये के लेवल को क्रॉस कर सकता है, वो भी बहुत ही जल्दी। यानी कि अगर आप यहाँ पे देखोगे एक अच्छे खासे टारगेट आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। आगे भी हम IRFC के बारे में और बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर हम RVNL का सिनेरियो देखें तो इसमें भी सेम टाइप का ही मूवमेंट था। फ्राइडे को लगभग दो परसेंट के आसपास की तेजी थी, 169.30 पर शेयर जो है वो क्लोजिंग देते हुए नजर आया। यहाँ तो रिटर्न्स क्या आप बोलोगे डबल ट्रिपल फोर टाइम्स ऐसे बने हैं, लेकिन यहाँ पे मैं आपको जो मेन चीज़ निकल के आई है सबसे पहले वो दिखाता हूँ। देखो ये, ये यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा था कि जून क्वार्टर तक की होल्डिंग, जिसमें प्रमोटर्स की होल्डिंग सेम ही थी लगभग 78.20, और अगर आप देखोगे तो 78.20 की जगह जो एक मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है वो 75% की होती है, यानी कि 75% से ज़्यादा प्रमोटर्स नहीं रख सकते हैं। एफ I I's ने अपनी होल्डिंग्स इंक्रीज करी थी, 1.53 से बढ़ाकर 1.75 पर लेके आए थे। नंबर ऑफ एफ I I's भी इंक्रीज हुए थे, 66 से 99 हो गए थे। म्यूचुअल फंड्स ने अपनी होल्डिंग्स को अनचेंज्ड ही रखा था, नंबर ऑफ स्कीम भी सेम थी, लेकिन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने यहाँ पे अपनी होल्डिंग्स को कम कर दिया था। लेकिन इसी बीच जुलाई का भी डेटा निकल के आया, यानी कि जुलाई एंड का डेटा निकल के आया है, जिसमें प्रमोटर्स की जो होल्डिंग 78 के आसपास निकल के आ रही थी वो हो गई है 72.8, यानी कि मिनिमम क्राइटेरिया से नीचे अब हो चुकी है। फर्दर यहाँ पे सरकार को अपना हिस्सा बेचने की अब कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी कि OFS के थ्रू चीज़ें यहाँ पे ठीक हो चुकी हैं। एफ I I जो 1.8% की होल्डिंग्स रख रहे थे वो अब हो गए हैं 3.1। डी I I 5.8% की होल्डिंग से 5.5 पर आए हैं, थोड़ा सा कम देखने को मिला है। लेकिन पब्लिक की अगर आप होल्डिंग देखोगे जो कि शेयर को बना भी देती है, बिगाड़ भी देती है, वो अगर आप देखो तो RVNL में काफ़ी अच्छे से इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। 14.3 से बढ़कर 18.6 यहाँ पर होल्डिंग देखने को मिल रही है, जो कि बहुत ही बड़ा इंक्रीमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो ये एक चीज़ अच्छी हो रही है कि ओवरऑल यहाँ पे एफ I I's भी काफ़ी ज़्यादा बुलिश नज़र आ रहे हैं। इसी बीच RVNL के एक ऑर्डर भी मिला है, और ऑर्डर आप यहाँ पे देख पा रहे हो कितना बड़ा ऑर्डर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि Himachal Pradesh state electricity board की तरफ से इनको दिया गया है। और ऑर्डर्स की जहाँ पे बात आती है, नंबर वन लिस्ट में नंबर वन नाम जो आता है वो RVNL का ही आता है।
तो अगर आप लोग अभी तक इस वीडियो में बने हुए हो, आपको वीडियो अगर इंटरेस्टिंग लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। स्टार्टिंग में मैंने आपको इश्यूज़ बता दिए थे कि क्या चल रहा है आजकल, तो प्लीज़ उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिए। अब यहाँ पे आपको आ, मैंने आपको बता दिया कि जो वर्थ है टोटल इस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट की, इस ऑर्डर की, वो देखने को मिल रही है। और इस ऑर्डर में अगर आप देखोगे तो जो डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करने का एक बेसिक टास्क है जो कि आपको साउथ जोन हिमाचल प्रदेश के अंदर नज़र आता है। और इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो RVNL आपको यहाँ पे करते हुए नज़र आएगा। और इस ऑर्डर को, इस प्रोजेक्ट को 24 महीने के अंदर कंप्लीट करना है, 2 साल के अंदर कंप्लीट करना है। कल की मैंने वीडियो में आपको ये बताया था कि अभी तक RVNL ने कितना जो ऑर्डर्स हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं, कितने अमाउंट के और कितने परसेंटेज टर्म्स में भी बताया था, तो वो वीडियो आप जाके देखना। तो इसलिए डेली वीडियोस जो है उसमें कुछ ना कुछ आपको नया ज़रूर मिलता है। अब यहाँ पे जैसे स्टार्टिंग में हमने बात करी थी IRFC के बारे में, तो IRFC में कुछ चीज़ें अगर आप यहाँ पे देखते हो तो पॉजिटिव नज़र आ रही हैं, जैसे कि एनुअल रेवेन्यू इनका इंक्रीज़ हो रहा है, क्वार्टरली रेवेन्यू इनका इंक्रीज़ हो रहा है, एनुअल नेट प्रॉफिट इनका इंक्रीज़ हो रहा है। लेकिन जो नेगेटिव है वो है क्वार्टरली नेट प्रॉफिट इनका कम हुआ था। पिछले बार के रिजल्ट्स भी उतने ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं थे। स्टॉक प्राइस बढ़ गया, अच्छी बात है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो बढ़ गया है, लेकिन अभी भी सेक्टर से कम ही है। और अगर आप देखोगे डेट टू इक्विटी रेशियो, हम लोग इस पर्टिकुलर सेक्टर में ज़्यादा फोकस नहीं करते, क्योंकि अगर आप देखो जब ज़्यादा फाइनेंसिंग होती है तब डेट आपको इंक्रीज होते नज़र आता है और जैसे ही उसको रीपे कर दिया जाता है तो वो ख़त्म हो जाता है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको यहाँ पे देखकर चलना पड़ेगा। तो अगर आप IRFC में देखोगे एक दो पॉइंट्स हैं जो कि आपको थोड़े से नेगेटिव जरूर नज़र आ रहे हैं, अदरवाइज सारी चीज़ें पॉजिटिव हैं। नेगेटिव में केवल जो क्वार्टरली परफॉर्मेंस है वो है। तो अब जब क्वार्टर टू के नंबर्स आएंगे तो मेरे ख्याल से वो भी शायद पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाए और इस बारी डिविडेंड मिलने के पूरे पूरे चांसेस नज़र आ रहे हैं। उसके पीछे की भी एनालिसिस कल की वीडियो में की हुई है, कितना डिविडेंड मिल सकता है, कितने परसेंटेज टर्म्स में, वो भी कल के वीडियो में सब कुछ डिस्कस किया है, तो वो वीडियो आप जाके जरूर देखना। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।